हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, ग्वालियर के NRI कॉलेज में MP पुलिस के पेपर हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं? दोस्तों, हम सभी को पता है कि पटवारी भर्ती परीक्षा की जो एग्ज़ाम हुई थी वो NRI कॉलेज में आयोजित कराई गई थी, किंतु जब रिजल्ट आया तो पटवारी भर्ती परीक्षा में धांधली के आरोप NRI कॉलेज में लगे। NRI कॉलेज की पड़ताल की गई और जिसमें पाया गया कि तीन साल से कोई भी एडमिशन नहीं हुआ है और सिर्फ परीक्षाएं होती हैं। दोस्तों, यानी कि भारत का एक ऐसा कॉलेज है जो है NRI कॉलेज, जहां पर सिर्फ और सिर्फ सरकारी नौकरी के एग्ज़ाम कराए जाते हैं और बच्चों के लिए एडमिशन नहीं होते हैं। यानी कि बच्चों के लिए जो पढ़ाई के लिए बनाया गया है कॉलेज, नर्सिंग कॉलेज है ये, वहाँ पर नर्सिंग के एडमिशन नहीं होते हैं, बल्कि सिर्फ और सिर्फ पटवारी, पुलिस, शिक्षक आदि के एग्ज़ाम आयोजित करवाए जाते हैं। दोस्तों, पटवारी भर्ती में सबसे ज़्यादा टॉपर इसी कॉलेज से निकले थे। इस वजह से इस कॉलेज के ऊपर सवाल खड़े हुए और बहुत जांच पड़ताल हुई तो सामने यही आया कि इस कॉलेज में सिर्फ और सिर्फ भर्ती वाली परीक्षाएं आयोजित होती हैं। पिछले तीन साल से कोई एडमिशन नहीं हुआ है। तो दोस्तों, मैं आप सभी को बता दूं कि मध्य प्रदेश पुलिस परीक्षा भर्ती के पेपर चल रहे हैं। जिन्होंने ग्वालियर को चॉइस फिलिंग में लिया था कि हमारा एग्ज़ाम सेंटर ग्वालियर आए, उनको ग्वालियर न देके बालाघाट, सीधी, जबलपुर, भोपाल आदि जगह दिया गया है। मैंने भी ग्वालियर लिया था क्योंकि पटवारी भर्ती का जो रिजल्ट आया उससे पहले ही मैं मैंने फॉर्म भर दिया था और मेरा जो सेंटर आया था ग्वालियर की जगह बालाघाट। बालाघाट ग्वालियर से लगभग 990 किलोमीटर है, यानी कि 2500 किलोमीटर आना जाना हुआ हमारा। एग्ज़ाम देने गए हम। एग्ज़ाम सरदार पटेल कॉलेज में हमारा पड़ा था, जो सरदार पटेल यूनिवर्सिटी है वहाँ पर। एग्ज़ाम देने के बाद जो मेरे मार्क्स मुझे पता चले स्क्रीन पर हरे अक्षरों में हमारे मार्क्स लिखे हुए थे।
58 नंबर, यानी कि अट्ठावन नंबर मेरे मध्य प्रदेश पुलिस परीक्षा में आए हैं। अब हम अब बात करते हैं कि ग्वालियर की जो NRI कॉलेज है वहाँ पर पुलिस के जो पेपर हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं। तो मैं बता दूं आप सभी को कि मध्य प्रदेश पुलिस परीक्षा के पेपर एग्जाम NRI कॉलेज में आयोजित नहीं हो रहे हैं, क्योंकि पिछले वर्ष जो पटवारी भर्ती की परीक्षा हुई, यानी कि इसी वर्ष मार्च के आसपास, तो सवाल उठाए गए। जब रिजल्ट आया तो बहुत सारे जांच पड़ताल हुई। इस वजह से इस बार NRI कॉलेज को मध्य प्रदेश पुलिस परीक्षा का एग्जाम सेंटर नहीं बनाया गया है। तो दोस्तों, आपका MP पुलिस का परीक्षा एग्जाम कहाँ पर आया है और यदि आपकी एग्जाम हो चुकी है तो आपके कितने मार्क्स आए हैं, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगली वीडियो हमारी मध्य प्रदेश पुलिस परीक्षा के कट ऑफ को लेकर रहेगी, जो कि बहुत ही एनालिसिस और रिसर्च करके हम कट ऑफ बनाने वाले हैं। इसमें बड़े-बड़े हमारे साथ शिक्षक भी मौजूद हैं।